एक बबूला बच्चे डिलीवर करने जाता है। सभी बच्चे अपने पसंद की भेड़ों को माँ चुन लेते हैं, लेकिन एक भेड़ के पास कोई बच्चा नहीं आता जिससे वो उदास होकर वहाँ से जाने लगती है। मगर एक आलसी बच्चा अभी भी बचा था, फिर बबूला उसे अपनी माँ के पास जाने को कहता है, लेकिन वो सबसे अलग था, इसलिए बबूला अपनी डायरी निकालकर उसकी डिलीवरी चेक करता है। फिर वो बच्चा देखता है कि सभी भेड़ों के पास अपने बच्चे थे, लेकिन एक भेड़ के पास कोई बच्चा नहीं था, इसलिए वो अकेले बैठकर रो रही थी। फिर शेर का बच्चा उसके पास जाकर बैठ जाता है। तब बबूला देखता है कि उस शेर के बच्चे को अफ्रीका डिलीवर करना था। फिर वो उस शेर के बच्चे को ढूंढता है और उठाकर अपने साथ ले जाने लगता है। पर तभी उस भेड़ को गुस्सा आ जाता है और वो बबूले के पिछवाड़े पर हमला बोल देती है, जिससे वो डर के वहाँ से चला जाता है। छोटा शेर अब भेड़ों के साथ साथ भेड़ बनकर रहने लगता है। कुछ समय बाद छोटा शेर बड़ा हो जाता है, लेकिन भेड़ शेर को अभी भी कमज़ोर समझती थी। मगर एक रात एक खुखार भेड़िया इनके झुंड के पास आ जाता है, जिससे शेर डर के अपनी माँ के पीछे जाकर छुप जाता है। पर वो खुखार भेड़िया शेर की माँ को ही पकड़ कर ले जाता है। शेर के दोस्त भी डर कर छुप जाते हैं, लेकिन अपनी माँ को रोते देख उसके अंदर का असली शेर जाग जाता है और वो एक ज़ोर की दहाड़ लगाता है, जिसे सुन भेड़िया डर जाता है। शेर भागकर भेड़िए को खाई से।